तीसरा जो स्तंभ है सिद्धि का, वो होता है भोजन को यज्ञ की भांति देख पाना। वो होता है कि आप भोजन को ईश्वर के स्वरूप में देख पाओ, क्योंकि भोजन भी स्वयं भगवान है, भोगने वाले भी स्वयं भगवान हैं, बनाने वाले भी दो भगवान हैं और खाने वाले भी भगवान हैं। यदि सब कुछ ईश्वर ही है, यदि उस भाव में भोजन को, अन्न को ग्रहण किया जाए, तो आपकी त्रिकाल संध्या बिना किसी भरसक प्रयास के स्वतः ही श्रेष्ठ माध्यम से हो रही है। तीन समय जो मनुष्य भोजन करता है वो उसकी त्रिकाल संध्या है। उस समय जब हम भोजन ग्रहण कर रहे हैं, यदि हम बहुत बातचीत कर रहे हैं, बहुत ज़ोर-ज़ोर से हंस रहे हैं, तो वो राजसिक हो जाता है। यदि आप भोजन में कमियाँ निकाल रहे हैं, किसी दूसरे की निंदा कर रहे हैं, तो वो तामसिक हो जाता है। यदि शांत चित्त होकर भोजन को ग्रहण कर रहे हैं, क्योंकि एक बात सदा स्मरण रहे, जब आपने भोजन नहीं बनाया मान लीजिए, तो जिस दिन भगवान ने आपको जैसा भोजन खिलाना है वैसा ही खिलाएँगे। और मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूँ, यदि आप उस भाव में भोजन को ग्रहण करना शुरू करेंगे, आपके पास स्वतः ही सब प्रकार के पदार्थ जो हैं, विविध प्रकार के व्यंजन जो हैं, नाना प्रकार के पकवान अपने आप आना शुरू हो जाएँगे। जब मैं नागा बाबा के आश्रम में था तो वहाँ पे मैंने अपने संस्मरण में लिखा है, भोजन की बहुत बड़ी समस्या थी। आटे में मिट्टी मिली हुई थी, वो भोजन भी किया, और सब्जी में बिल्कुल घी या तेल नाम की चीज़ नहीं थी, पर पानी में तड़का लगा हुआ था उसका, वो भोजन भी किया। लेकिन कभी मैंने उसको, कभी मैंने मन में या अपने शब्दों से शिकायत नहीं की।
मैंने कहा, यही भगवान खिलाना चाह रहे हैं, यही श्रेष्ठ है। क्या मैंने घर इसलिए छोड़ा है कि मैं अच्छा अच्छा भोजन करूँ? उसके लिए मैं आश्रम बनाऊँगा। घर मैंने इसलिए नहीं छोड़ा कि मुझे रोज बहुत अच्छा भोजन जो है प्राप्त हो। घर मैंने क्यों छोड़ा है? अपने अहंकार को तोड़ने के लिए छोड़ा है। ईश्वर प्राप्ति के लिए छोड़ा है। अपने साध्य के साथ एक हो जाने के लिए छोड़ा है। सिद्ध और साध्य और साधना और साधन चारों को एक करने के लिए छोड़ा है। अपने सत्व की प्राप्ति के लिए छोड़ा है। विश्व के कल्याण के लिए छोड़ा है। घर मैंने इसलिए नहीं छोड़ा कि मैं बाहर जाकर ये बोल सकूँ, आज नमक कम है, आज मसाला ठीक नहीं है, आज वो कम है, आज भोजन अच्छा नहीं है। जाही विधि राखे राम, ताही विधि रहिए। जैसा भी मुझे भोजन प्राप्त हुआ, वैसा मैंने किया। छह महीने रघुस्वामी मेरे साथ जंगल में थे। एक भी बार वो यदि बोल दे मैंने भोजन में कभी कमी निकाली हो, वो रात्रि में उठ के बनाते थे, दो ढाई बजे शुरू हो जाते थे और अंधेरा होता था कई बार। तो यदि एक दो समय हमें वो मिले उसके अंदर कीड़े, तो मैंने ये नहीं स्वामी जी से बोला, स्वामी जी ये क्या है? मैंने कहा आज भगवान की यही इच्छा है। मैंने नहीं किया भोजन। अगले दिन इतनी भूख लगी हुई थी, वैसी बहुत स्वाद लगा जो भी था, कि भगवान ने एक आंजनेय के स्वरूप में, एक हनुमान जी के स्वरूप में रघु स्वामी को मेरी सेवा में भेज दिया। कहाँ से उड़ते उड़ते ये बद्री का आश्रम पहुँचे, बद्रीनाथ जी के यहाँ जंगल में रहे, कैसे पेड़ पर चढ़ के लकड़ी काट लेते थे, जिस डाली पर बैठते थे उसको नहीं काटते थे। पानी ले आना, लकड़ी ले आना, 24 घंटे में एक भोजन की व्यवस्था करना, इनकी भी अपनी एक कथ साधना थी। शायद इसलिए भगवान श्री हरि ने इनको अपनी सेवा में रखा हुआ है। प्रथम दर्शन जो है प्रतिदिन यही प्राप्त करते हैं। तो ब्रजिष्णुर भोजनम भोक्ता, मुझे लगा कि वही जो है भगवान है, जो भोजन है। तो इतनी धृष्टता किसकी हो सकती है कि भोजन में कमी निकाले। साधना काल में तप को क्षीण करना हो, कमी निकालने शुरू कर दो। भोजन में कमी निकालने का अर्थ है आप गाली दे रहे हो भोजन को, उस प्रसाद को।
तो नागा बाबा के यहाँ जब मुझे भोजन जैसा मिल रहा था, उससे मैं बीमार भी पड़ा, तबीयत भी बहुत ख़राब रही और पेट भी नहीं भर रहा था और सारा दिन काम भी करना था, सेवा थी सारा दिन, भाग दौड़ भी करनी थी, प्रचार भी करना था, स्कूल में भी पढ़ाना था, कंस्ट्रक्शन का काम भी देखना था। वो काम कभी खत्म ही नहीं होता था। पर मैंने एक ही चीज़ सोची, जिस दिन माँ जगदम्बा की इच्छा होगी वो भोजन को बदलना चाहते हैं, उस दिन बदला जाएगा। जो सृष्टि चला रहे हैं उनको लगता है भोजन को अलग बनाना उनके लिए कोई मुश्किल है, आपको लगता है ऐसा? और ऐसा ही हुआ। मैंने किसी से कुछ नहीं कहा, ना ही किसी से कुछ मंगवाया वहाँ पर कि मुझे ये ला दीजिए, मुझे वो ला दीजिए। वहीं पर स्कूल के अंदर एक दुकान थी जिसमें कि बिस्किट भी मिलते थे, वहीं से मैं लेता था जो लेता था। उसके अतिरिक्त मैंने किसी से कोई भी ख्वाहिश नहीं रखी कि आज मेरे लिए वो ला दो या आज मेरे लिए वो ला दो, जो मिल रहा है वही खाऊँगा। और फिर एक दिन ऐसा अवसर आया, रंजय पांडे ने खुद ही देखा, उन्होंने खुद ही कहा कि हम आपको ऐसे नहीं देख सकते, भोजन ही नहीं है खाने को। ये नहीं कि खाने को अच्छा भोजन नहीं है, खाने को भोजन ही नहीं था कि ऐसे नहीं हम उनसे देखा जाता, आप चलिए यहाँ पर आपका बहुत शोषण हो रहा है। हमने कहा, हमने अपने गुरु स्थान के बारे में या गुरु के बारे में किसी को भी कुछ भी ऐसा बोलने का अधिकार नहीं दिया है जो एक शिष्य को नहीं सुनना चाहिए। नागा बाबा किसी के लिए कैसे भी हों, मैंने उनसे कहा मेरे लिए वो गुरु है, मेरे लिए वो ईश्वर है, बात वहीं खत्म हो जाती है। तो रंजय पांडे ने कहा, क्या हम आपके लिए भोजन ला सकते हैं? मैंने कहा, मैं नागा बाबा की अनुमति के बिना ये कार्य नहीं कर सकता। उन्होंने कहा, नागा बाबा ने ही हमें कहा है, नागा बाबा ने कहा है ये खा क्या रहे हैं हमें पता ही नहीं, तो यदि तुम कभी-कभी ले आते हो तो कोई बात नहीं। तो रंजय पांडे ने कहा, प्रभु हम आपके लिए प्रतिदिन भोजन जो है ला सकते हैं। उन्होंने कहा इधर हमारा आना जाना हो, तो उन्होंने दो समय लाना शुरू किया तो मुझे लगा कि बहुत अधिक कष्ट है। तीन चार दिन के बाद हमने उनसे बोला, दो समय लाने की आवश्यकता नहीं है, आप एक ही समय भोजन ले आइए। वही जो सुबह दस ग्यारह बजे एक पहला भोजन होता था ग्यारह बजे, वही शाम को मैं चार पाँच बजे खा लूँगा। तो दो समय लाने की आवश्यकता नहीं है। परंतु भोजन को ईश्वर के स्वरूप में देखने का देखिए तो सही ना, फल क्या हुआ फिर?
जब जंगल में गया, जब साधना की, जब माँ को पुकारा, जब भगवान नारायण की आराधना की, तो कम से कम मेरे चित्त में ना तो कोई कलेश था किसी भी चीज को लेकर, ना ही मैंने जानबूझ के या जानते हुए कोई ऐसा कर्म किया जिसको लेकर मुझे अपना शीश नवाना पड़े। ये शीश केवल भक्ति में नवाना चाहिए, केवल उपासना में। ये शीश अहंकार में नवाया या ये शीश उस कृत्य के कारण, उस विचार के कारण, उस शब्द के कारण यदि इसको नवाया जिसको लेकर हमें कोई गर्व नहीं है, जिसको लेकर हम ईश्वर से लड़ ना सकें, तो फिर क्या शीश नवाया। आँखें जो हैं विनम्रता में झुकी होनी चाहिए, शीश जो है हमेशा भक्ति भाव में झुकना चाहिए। तो मेरी साधना का, कर्म का आधार एकमात्र यही था, जो आध्यात्मिक मेरा कर्म था साधना का, कि आप या तो मुझे बता दो कहाँ मैंने गलत किया है, या आप सामने आ जाओ। यदि दोनों में से कुछ नहीं तो कुछ अंतराल के बाद मैं तो यही मानूँगा कि आप हो ही नहीं, कि मात्र मनुष्य का एक बनाया हुआ भ्रम हो जो कि समाज ने बना दिया स्वयं को सांत्वना देने के लिए। यदि मैंने उस गुरुस्थान पर रहकर अपने जीवन में कुकर्म किए होते या ऐसी बातें बोली होती अपने गुरु के बारे में, या भोजन में ऐसे कमियाँ निकाले होती जैसे कि वो भगवान नहीं मात्र पेट भरने के लिए एक चीज़ है, तो आप ही बताइए क्या मैं माँ से, जगदम्बा माँ से लड़ सकता? क्या मैं हक से ऐसा बोल सकता कि बताओ कहाँ मेरे कर्म में कमी है? ईश्वर प्राप्ति का फिर आधार क्या है ना? और यदि सिद्ध ही जो साध्य हैं वो ही यदि आपके पास आ गए तो फिर सिद्धि तो क्या ही रह गया। बहुत ही अति सूक्ष्म, अति लघु, एक बहुत ही एक वो चीज जिसके कोई मायने नहीं है, क्योंकि स्वयं के कल्याण के लिए सिद्धि का कभी प्रयोग नहीं करना पड़ता, समाज के कल्याण के लिए भी सिद्धि का प्रयोग नहीं करना पड़ता, बहुत कम सिद्धि का प्रयोग करना पड़ता है किसी की इच्छा पूर्ति के लिए या किसी को प्रभावित करने के लिए, दोनों ही बेकार हैं।
एक कथा हमने आपको बहुत पहले सुनाई थी कि जब भीष्म पितामह जो हैं, बाणों की शैया पर लेटे हुए थे, धर्मराज युधिष्ठिर ने उनसे कहा कि हे महात्मन, हे पितामह, मुझे कुछ ज्ञान दीजिए। आपने सारा जीवन जो है, आप श्रेष्ठ हैं, कुल श्रेष्ठ हैं, कुरुश्रेष्ठ हैं। तो भीष्म पितामह ने युधिष्ठिर को ज्ञान देना शुरू कर दिया कि एक राजा को उसको अपने पथ से कभी भी विमुख नहीं होना चाहिए, कि तुम्हारी जो स्वयं का तुम्हारा परिवार है उससे भी बढ़कर तुम्हारी प्रजा होती है। ऐसे वो बता रहे थे कि द्रौपदी हंस पड़ती है। द्रौपदी हंस पड़ती है तो एकदम सन्नाटा छा जाता है वहां पर। भीष्म पितामह कहते हैं कि बेटी तुम हंसी क्यों? उसने कहा नहीं, क्षमा कीजिए, ऐसा कुछ नहीं है, आप जारी रखिए जो कह रहे थे। उन्होंने कहा नहीं, तुम कुलवधु हो, ऐसे ही तो हंस नहीं सकती, कुछ तो कारण अवश्य रहा होगा। तो द्रौपदी ने कहा पितामह क्षमा कीजिए, जब मेरा चीर हरण हो रहा था तब यह ज्ञान कहाँ गया था? तब तो किसी ने सत्यनिष्ठ होने की बात नहीं की, धर्मनिष्ठ होने की बात नहीं की, कर्तव्यनिष्ठ होने की बात नहीं की। तब तो सबने आंखें बंद कर ली। जब मेरे साथ सरासर अन्याय हो रहा था, आप बताइए उसमें मेरी क्या गलती थी? यदि मेरे पति ने आकर मुझे बोला होता भरी राजसभा में चलो तो मैं चल देती। मेरे पास तो वो संदेश भी नहीं आया। मेरी कोई गलती ना थी, मुझे भरी सभा में निर्वस्त्र किया जा रहा था। आप बताओ उस समय आपका ये ज्ञान, आपका ये धर्म कहाँ गया था? तो पितामह ने कहा बेटी तुम बिल्कुल सच बोल रही हो। उस समय मेरी बुद्धि जो है भ्रमित और भ्रष्ट हो चुकी थी, क्योंकि उस समय मैं दुर्योधन का अन्न खा रहा था। परंतु अर्जुन के तीक्ष्ण बाणों ने उस दूषित रक्त को जो है निकाल दिया है मेरे शरीर से। इसलिए अब मैं ठीक से सोच पा रहा हूं, बोल पा रहा हूं। जब हम किसी के भी हाथ का बना हुआ भोजन खाते हैं, कहीं ना कहीं उस व्यक्ति का प्रभाव जो है भोजन में आता है। इसलिए अधिकतर जो धर्मस्थल होते हैं वहां पर अन्न क्षेत्र में किसी को जाने ही नहीं देते वो।
क्योंकि किसी का जाना उचित नहीं है। क्यों जाना चाहता है कोई? कोई मात्र इसलिए जाना चाहता है कि मैं अपने अनुसार बनवा लूँ, और तो कोई कारण नहीं हो सकता। ये तो है नहीं कोई बोले बर्तन बहुत बड़े मैं धो देता हूँ, मुझे तो नहीं लगता ऐसा है। हर कोई इसलिए रसोई घर में, भंडारे में, अन्न क्षेत्र में इसलिए जाना चाहता है कि मुझे कुछ पसंद नहीं है, उसको थोड़ा ठीक करवा लूँ। घोर पाप है ये। जितने भी अच्छे मंदिर हैं, क्यों वो इतना भगवान को भोग लगाने से पहले उसको इतना ढक के रखते हैं? कोई तो कारण रहा होगा, कुछ तो विद्वानों ने सोचा होगा कि भगवान के जो भगवान को अर्पण होने वाला पदार्थ है उस पर जब किसी की दृष्टि डलेगी, हो सकता है दृष्टि मात्र से वो सोचे ये ठीक नहीं लग रहा, या दृष्टि से सोचे थोड़ा ले लेता, भूख लग रही है, हो सकता है उसकी लार टपक जाए। कुछ भी संभव है। मनुष्य उस मामले में पशु से कहीं बदतर है। पशु को कुछ दो खाने को, फटाफट खा जाएगा, बहुत कम होगा। यदि पालतू है तो उसके थोड़े बहुत नखरे हो सकते हैं, पर यदि बाहर का कोई है तो जो देंगे वो खा लेगा। मनुष्य वो भी नहीं कर सकता। जाओ अपने मनपसंद बनाओ, पर उसको आप उस अपने अन्न क्षेत्र में बनाओ जहाँ पर आप अपने भाव से उसको बना सकते हो। जो धर्मस्थल का अन्न क्षेत्र होता है, मैं रण क्षेत्र बोल रहा था पर कभी-कभी वही बन जाता है। <laughs> जो अन्न क्षेत्र होता है उसमें यदि एक व्यक्ति कुछ बना रहा है, आपने जाकर उसको बोला ऐसे नहीं ऐसे कर दो, यदि उसका मन नहीं है, उसको खाने वाले आप हो, भोजन को, व्यक्ति को नहीं। इसको सदा स्मरण रखना। नहीं पसंद तो भूखे रह जाओ। अगली बार जब चार घंटे के बाद दूसरा वो मिलेगा, बहुत स्वादिष्ट लगेगा। रहकर तो देखो भूखे। खैर, मेरा कहने का अर्थ है कि जब मनुष्य भोजन को यज्ञ की भांति ग्रहण करता है तो ना केवल कि उसकी त्रिकाल संध्या हो रही है, उसका पोषण हो रहा है, उसके अंदर जो पदार्थ जा रहा है वो दिव्य है। क्योंकि जानते हैं, भौतिक स्वरूप से देखा जाए तो हर मनुष्य केवल अन्न है, जो खाया है उसी से बने हैं। तो प्रकृति से और जिसने बनाया और जिसने खाया, जिस भाव से खाया, उसी से तो मनुष्य बना है।
जो भी खा, यदि मान लीजिए आप लहसुन बहुत खाते हैं, जो आप जब पसीजेंगे उसमें लहसुन की दुर्गंध होगी। जो हम खाते हैं उसी से तो हम बनते हैं। वो जो स्वेदन हो रहा है उसमें जो भी भोजन है वो बाहर निकल रहा है उन छिद्रों से। तो यदि भोजन बनाने वाले का मान लीजिए पता नहीं कैसा भोजन बना है, नहीं बना है, या पता भी हो, तो नितांत आवश्यक हो जाता है वो जो सिद्धि के पथ पर अग्रसर है उस साधक के लिए, उस व्यक्ति के लिए कि वो भोजन को पहले ईश्वर को अर्पण करे। ऐसा ही रामकृष्ण परमहंस ने बोला था कि सब भावना की बात है। उन्होंने कहा जो भावना से नहीं भोजन को ग्रहण कर रहा, कितना ही अच्छा भोजन उसके लिए बना हो, वो सुअर का मांस खा रहा है, उन्होंने कहा था। शुक्र का मांस खा रहा है। और जो व्यक्ति भावना से भोजन को ग्रहण कर रहा है, ईश्वर को अर्पण करते हुए भोजन को ग्रहण कर रहा है, वो यदि मांस भी खा रहा है उसके लिए वो लौकी के बराबर है। उन्होंने लौकी नहीं, उन्होंने कहा था उसके लिए वो भी सात्विक हो जाता है। और इस बात में बहुत बल है कि क्या आप भोजन ईश्वर को ग्रहण करके खा रहे हैं, पहला। दूसरा, क्या आप हर कौर जो है ईश्वर को ग्रहण करके खा रहे हैं या नहीं। हर कौर एक आहुति है। अहम वैश्वानरो भूत्वा प्राणिनाम देहमाश्रितम प्राणपान समायुक्तम पचाम्य अन्नम चतुर्विधम। जो चारों प्रकार का अन्न होता है, जो पिया जाए, खाया जाए, चबाया जाए, चूसा जाए, जो चारों प्रकार का अन्न होता है, कौनते प्राण और सपान, प्राण और अपान जो, जो अग्नि, जो ऊर्जा है, वायु है, उनको मिलाता हुआ समान वायु जो उदर में रहती है और अपान वायु को मिलाता हुआ प्राण वायु के माध्यम से मैं ही उस भोजन को पचाता हूं। कौनते मैं ही वैश्वानर अग्नि हूँ जो समस्त जीवों के भीतर जठर अग्नि बनवास करता हूँ। उस समय जो हम खा रहे हैं, जो हम जिस भाव से खा रहे हैं, यदि हर कौर को आप आहुति की भांति अर्पण करते हुए चले जाएंगे मेरा ऐसा मानना है, ना केवल कि आप निरोगता की ओर बढ़ेंगे निरंतर, आप दिव्यता की ओर भी बढ़ेंगे। जिन उपसिद्धियों की मैं बात कर रहा हूँ, जिन सिद्धियों की मैं बात कर रहा हूँ, वो आपके पास सहज ही आ जाएँगी।